और बाहर जाते विश्वास ना कोई मंत्र है ना कोई जाब है ना कोई तंत्र है बस फोकस किजिए अंदर आते विश्वास पे और बाहर जाते विश्वास के साथ रहना है, रजग रहना है, अवेर रहना है, विचारे आते हैं, आने दो, वो आएंगे ही, लेकिन हमें अवेरनेस से, रजगता से, हमारा फोकस वापिस हमारे शौंसों पे लाना है, हमें उन विचारों के पीछे नहीं भागना, हमें के अवेरे चारे वापिस हमेदवने के ये शौंस लास्ट वाइन मिनिट फ्रेंड आप हो कि पूरा शॉस पे रखना है लास्ट थर्टी सेकंड लास्ट थर्टी सेकंड लास्ट थर्टी सेकंड नाइन एट सेवन शिक्स फ़ई पर दी टू वन जेरो अब अपने हतिलियों को खोलते हुए आपके आखों पे धीरे से रखिए और पाच सेकंड के लिए वहाँ पे रखना है अब धीरे धीरे सुन्दर असी मुस्कान के साथ अतिलियों को खोलते हुए अपने आखों को खोलना है और आपके लिए आपके ध्यान के लिए हमारे ब्रहमर्शी किता महापत्री जी के लिए तालिया बचानी है प्रफना आओ अच्छी परहर जी 3 स्फिरे ये फ़युक है कि यह बहुत बहुत इंटरश्टिंस टॉपिक है और तुम मुझे माजम बहुट सारे को सारे क्वेश्टिन संभा आप आप तो खेंधी, ओवर तो यू. बहुत बहुतु है. Thank you, thank you, thank you. Thank you friends. And welcome, good evening. अज हमारा टॉपिक है, जैसीन जिसे निरो से मैं ने पहले है बताया कि LBL, लाइन लाइन, लाइने, लाइन लाइप, बेटुएन लाइप। नाइप होता क्या है? जो जब आदमी की मृत्ति हो जाती है और फिर से वो एक जनम लेता है मानलोग पृति पे ही जनम लिया तो ये इमिजट नहीं होता है इसके बीच में बहुत सा समय गुजरता है तो वो समय पे हम कहा होते हैं कहा पे होते हैं, क्या करते हैं यह है हमारा Life Between Life जिसके बारे में आज हम जानने वाले हैं अब आप यह बताओगे कि हमने बहुत सी बाते सुनी है बहुत कुछ सुना है कि भाई घावध भी है, मरने के बिना तो स्वर्ग नहीं दिखता तो यह आपको कैसे पता चला इस इंटरेस्टिंग कोश्चन तो आपकी बात बिल्कुल सही है लेकिन अगर हम मेडिटेशन करें ठीक से तो हम भी वहाँ पर जाके देख सकते हैं सब कुछ कर सकते हैं बस हम वो लेहल पर जाने चाहिए लेकिन ऐसे कुछ लोग है जो यह चीज़े करवाते हैं वो पूरे जंज आगरूती के लिए हमें नॉलेज मिलने के लिए वो ऐसे है डॉक्टर माइकल नूटन जो अमेरिका में है वो बहुत बुड़े है रिटायर हो चुके है और वो इन सारे चीज़ों में इंटरेस्ट रखते है उन्होंने हजारो हजारो लोगों को रिग्रेस करके उनके उपर ट्राइ करके यह रिसर्च चीज़ा है वो पास्ट लाइप रिग्रेशन के एक्सपर्ट है लेकिन उनका फोकस उनका का एरिया सिर्फ लाइप बेटून लाइप पे फोकस करना है उन्होंने हर तरीके के लोगों को यानि जैसा माम ने बताया था हम लोगों ने सुना था वारे body evolution और soul evolution होता है तो जो soul evaluated होते हैं पछले स्टेस से लास्टेस ततर बेबी शोल इंट स्टोल आडवांस सोल तो हर एक टाइप के सोल को उन्होंने चूज करके रिग्रेस करके यह सारी इंफॉरमेशन इकटा की है तो चले ज्यादा देरी ने करते हैं हम लोग स्टार्ट करते हैं हर एक का एक्सप्रेंस बहुत अलग-अलग होता है तो इन डॉक्टर ने कुछ कामन एक्सप्रेंस लिया हैं जो बहुत ही कामन है क्योंकि हर एक को अलग-अलगाएगा तो सारे कुछ तो एक्सप्रेंस करनी सकते हैं सारे हम समझ भी नहीं सकते तो यात्रा शुरू होती है जब कोई आदमी कोई विक्ति मर रहा है या फिर उसका देश चोड़ने वाला है अब उसमें बहुत से टाइप्स हो सकते हैं कि कोई बहुत बिमार है कोई सडनली किसी के डेथ हो सकते हैं कोई वार में मार सकते हैं तो हम सारी चीज़े है काल बेड़री मम देखेंए उसे हमने बहुत सुना है कि हमारे सॉल ही होते इसके साथ हुदके हमारे गाइड़स होते है जो हमारे स्पिरिक गाइड़ होते या उसके साथ हमारे कुछ गुजरे हुए लोग होते हैं या फिर प्रेंट्स होते हैं यो घुज़रे होते हैं वह हमें लेने भी आ सकते हैं क्यूंकि बहुत बार जो आदमी बीमार हो जाता है उसकी इतनी शक्तिनी होती है कि वह खुद को अपने सॉल से डिटैच कर सके क्योंकि हमारे अंदर और सौल के अंदर एक लि तो तोड़ने में भी बहुत बार असमर्थ होते हैं लोग अगर कुछ बेडिन रहे तो यह सोल जो लेने आये हुए और फ्रेंट्स लोग जो अल्रडी गूजर चुके हैं वो हमें उस नाड़ के अलग करके सोल को अलग करने मदद करते हैं और फिर उन्हें उपर लेके जाया जाता है अब उपर लेके जाया गया अब ऐसा भी है कि कोई लोगों को उनके देहान के बाद में कोई स्कृट लेने नहीं आता है यह लोग होते हैं थोड़े से एडवास लेवल पर मैंचरोड लेवल पर जिनने पता है कि स्वोलोड में कैसे जाना है तो बस उनके डेथ होगी वो सीधा स्वोलोड में चले जाएंगे और तिसरी एक चीज़ होती है कि कुछ नए सोल होते, बेबी सोल, इंपन्ट सोल, और कुछ ऐसे डेथ होते हैं, मानलो किसी वार में मर गए हो तो उस वक्त में ऐसा होता है कि, बॉल्क डेथ होने के बाद, उन्हें एक बहुत सा बड़ा टनल दिखाए दिता है, जिसके अंदर उन्हें खीचा जाता है, या फिर वह वहाँ पे जाते हैं, वहाँ भी एक एरेंजमेन्ट होती है कि कोई पास पास से दो सोल के अंदर लेकिन हमारे जो spirit guide होते हैं, इस world में कोई भी unattended नहीं होता है, हर एक को attention मिलता ही है, बस थोड़ा सा वक्त लगता है, तो इन सारे souls को वो या तो spirit लेने आते हैं, या फिर उन्हें एक force उपर की तरफ खीचता है, जैसे कि मैंने अभी बताया कि बहुत एक बहुत बड़ा tunnel होता है, उसके अंदर उन्हें खीचा जाता है, और tunnel के अंदर और कुछ sub-tunnels होते हैं, कि जिस तरीके से soul का evolution हुआ है, अलग-अलग तरीके से soul है, तो वो अलग-अलग तरीके से अलग-अलग रूट से जाएंगे, तो ये एक arrangement होती है, divine arrangement, जो वहां से हमें soul order में लेके जाया जाता है, अब बहुत से इसे soul होते हैं, मानलो की warrior है, तो बहुत तूट गया है पिचारा, उसने बहुत कुछ जहला है, या फिर बहुत बिमार आदमी था, जो मर गया, लेकिन मरने के पहले, वो इतना damage हो गया कि उसने उसके soul को भी damage कर लिया है, ऐसे बहुत सी बिमारी होती हैं, जिसके वज़े से soul भी damage हो जयता ह तो उन लोगों को, जब वो उपर जाते हैं, तो जैसे आपने मुवी में देखा होगा कि एक बीम आता है और उसके अंदर में से उस soul को, उस body को दिखाया जाता है, लेते जाते हैं, लेते जाते हैं, तो exactly similar kind of thing happens over here, उनके उपर एक रोशनी आती है, एक प्रकाश आता है, ए उनको सुटाइज सी एइनर्जी दी जाती है जिए वहाँ पर ऐस्छा क्याए खड़ हो सके, खुब को समाल सके इस तरीके से, और फिर जब उपर जाते हैं, तो वहाँ पर उनका वेलक्स होता है, गेट पे, इसacı। वेलकम होता है और सोलोड के गेट पे वेलकम करने के लिए बहुत से लोग आते हैं उनके फ्रेंड्स हमारे गाइड्स तो होते ही हैं उनके फ्रेंड्स भी हमारे फ्रेंड्स भी आते हैं जो आदमी मर जागा उसके रिलेटिव आते हैं फ्रेंड्स आते हैं ऐसे भी लोग होत और उनके एक एरेंजमेंट होती है, जो वड में गय है, वहाँ पर लव, कमपैशन, बहुत होता है, रिस्पेक्ट बहुत होता है, तो अगर कोई सोल आता है, तो एक एरेंजमेंट ऐसी होगी, और यहाँ पर गुरू होंगे, याने कि हमारे प्रिद गाइड होगे, जो सोल को ख्रम bury जाए हैं देखर आपको एक खड़े जो का टरण आने के बाद ही उसे विलकम करने जाएंगे और वो इस एक टर्न करके एक अधर सोल को मिलेंगे अब सोल डामेज होते है या फिर नहीं भी होते है लेकिन फिर भी उन्हें एक कमरे में लिए जाया जाता है वो एक होस्पिडल होता है बिसिकलर जेल हता है जिसे हैं चेमर बोलते हैं या पर करे रोमी भी बोलते हैं उस रोम में उने रखा जाता है कुछ समय के लिए है और फिर वापे कुछ डॉक्टर नर्स अस तरीके से लोग होते हैं जो उनकी केर करते हैं। तो बहुत अच्छी तरह के से उनके केर होती है, एकदम लविंग केर होती है, जैसे कि हमारे घर में हमारे पैरेंट्स करते हैं, तो फिर कुछ दिनों के बाद में, जैसे वो रिकॉर्ड हो जाता है, या फिर रिकॉर्ड नहीं भी हो आए, तो उसके पास एक विश्व होती है, वो खुद चूज कर सकता है कि अब जितनी भी मेरी हीलिंग होईए, इसके बाद मैं मैं झे खुद को हिल करना है, मैं खुद हो जाएगा, और मुझे खुद को हिल करना है, मुझे आप से ट्रीटमेंट नहीं लेने, मुझे अब शांती चाहिए, मुझे पीस चाहिए, तो उन्हें एक चेमबर दिया जाता है, यहाँ पर अंदर जाके, उन्हें जितना समय चाहिए, उतने समय तक वो रुख सकते हैं, खुद को हिल करते हैं, और उस चेमबर ऐसे होते हैं, कि वहाँ कोई लाइट वगरा नहीं आनी चाहिए, वो सारी केयर होती है, जैसे कि सोल की रिक्वार्मेंट है, मुझे अंदेरे में रहना है, मुझे प्रकाश में रहना है, उस तरीके से उसे वो प्वाइड किया जाता है, पूरी तरीके से केयर की जाती है, अब वो वक्त उस सोल के पर है कि उसे कितने वक्त वहाँ पर रहना है, अगर हम इसे अर्थ के हिसाब से क्याल्कुलेट करें, काउंट करें, हो सकता है, वो दस साल रहे, बीस साल रहे, पचास साल भी रहे, आ बस वहाँ पर उनकी हीलिंग थोड़ी सी स्लो होती है, लेकिन उस सोल ने वो चूज किय है कि उसे खुद वहाँ पर हीलिंग करना है, और फिर उसके गाइड वक्त आने पर उन्हें वापिस बुला सकते हैं, या फिर वो गाइड के साथ टेलिपती करके उन्हें बुला सकते हैं, तो यह हुआ उनका हीलिंग का, उसके बाद में, जब यह मानलोग हील हो गया, या फिर फुद को हील किया या फिर उन्हें ड़ॉक्टर से हील हो गया, उन्हें उन्हेंने जो भी जनम लिया था इसके बाद वह आया पर आये हुए, उसका पूरा मुवी उन्हें दिखाया जाता है, या तो वो सिधा ऐसे सामने देख सकते हैं, ज़सा हम स्क्रीन पर देखते कि या फिर उन्हें एक specific auditorium में लेके जाया जाता है, जहां पर बहुत से बड़े-बड़े TV screen होते हैं, तो 3D भी होते हैं, या फिर आप जस देख भी सकते हो, और वहां पर या तो soul रहेंगे, या फिर सिर्फ वही soul रहेगा, जो देख रहा है, जिसका खुद का movie देख रहा है कि मैंने ये किया, वो किया, बुरा किया, सही किया, अच्छा किया, ये सब होने के बाद में अब soul क्या करेंगे, question, right? फिर अवापे इतनी सारी चीजे होते हैं, इतना सारा बहुत कुछ होता है, इतनी सारे activities होती हैं, कि हम सोझ भी नहीं सकते, बहुत toxicity हमें पता भी नहीं हैं, जिसके बाद में उन्हें ले जाया जाता है, उनके घर में, उनके गुरोप में, souls के बहुत से groups होते हैं, जैसा हम में पढ़ा था, सुना था, कि सोल, सोल की एवलेशन होते है और हर एक सोल के एक स्टेज होती है, जैसे कि इंपेंट सोल, बेबी सोल, मैचॉर सोल, अडवांस सोल, तो उसी तरिके से डॉक्टर न्यूटन ने बताया है, साथ उनके स्टेजस होते है, जो कि हम कलर्स में बताएंगे आपको, तो पहला होता है, जिसे हम इंपेंट सोल बोलते है, ये उन्हें बेबी सोल बोलते है, और उसका जो कलर होता है, वो होता है आफ वाइट, और उसके बाद की स्टेज होती है, कम्पलीट वाइट, शाइनिं यलो उसके बाद की स्टेज होती है डार के यलो और उसके बाद में नेक्स जो स्टेज आती है लाइट ब्लू उसके बाद की स्टेज होती है डार्क ब्लू और उसके बाद में होती है वाइलेट तो जैसे मैं कब से बोल रहा हूँ और निताम आमने दी बहुत बार बताया कि ह सोल के स्पिरिट गाइड होते हैं अब इस पिरिट गाइड एक पर्टिकुलर लेवल से आगे होने के बाद ही किसी को गाइडन्स कर सकते हैं जैसे कि जब हम डार्क यलो स्टेज पे पहुच जाएंगे वी कैन बिकाम गाइड आप लोवर लेवल सेउल्स वापे उन्होंने बताया है कि हर एक सोल को दो गाइड होते हैं पहले गाइड होता है कम से कम जो सोल होगा उससे दो स्टेज आगे का होगा और जो हायर गाइड होगा वो पहले गाइड से दो स्टेज आगे का होता है तो ऐसे हमारे गाइड होते हैं और हर एक सोल के लिएवल कि यह साफ से उनके groups बनाये जाते हैं प्रेंट्स हम questions बाद में लेंगे कुनम मैंने हाथ उठाया है हम questions बाद में करेंगे पहले session कर ले ठीक है तो यह soul को उसके group में डाला जाता है वो फिर सारे उसके friends या फिर soulmates होते है सारे friends के साथ हलाग उल्ला मस्ती वगरा सब चलते रहता है और उनके उपर हर वक्त soul guides की हमारे gurus की निगरानी रहती है बहुत ऐसे ही वक्त होते हैं जापे वो निगरानी भी नहीं करते हैं अब soul तो आ गया उसके group में अब क्या करेंगे उनके लिए भुछ से activities होती है educations होता है बाकाई दाउन के लिए एक school होता है जैसा आज हम यहापे आपे आके आपको sessions दे रहे किसी और master को बुला के हम sessions दिलवाते हैं वैसे ही guides उनको sessions दिलवाते हैं और कुछ advance उनके friends guides होते हैं उन्हें बुलाते हैं इन सारे सोल्स को session दिलाते हैं सारे सोल्स हलाग उला करते रहते हैं मास्त मजा करते रहते हैं अब कोई ऐसा लग रहा होगा कि यह तो हमारे पृतिजे भी होता है तो वह पे क्या difference है ऐसा नहीं कि यह पृतिपर होता है इसलिए वहाँ पे होता है वहाँ पे होता है इसलिए अर्थ पे भी होता है और difference यह है कि वहाँ पे जो भी कुछ चीज़ होती है वो पूरी अच्छे तरीके से होती है जागरुफता से होती है हर कोई किन लिकरता है अगर मान लो यह स्कूल में जाते हैं तो स्कूल में हर एक की बैटने की अरेंजमेंट भी ऐसी होती है study करने के लिए कि कोई दूसरा उन्हें डिस्टब न करें तो उनके अरेंजमेंट ऐसी होती ही कोई दूसरा पूरी तरीके से पैक्ट होता है, लेकिन उसके टीचर को देख सकता है, टीचर क्या पढ़ा रही, सब कुछ चीजे देख सकता है, इनके आरेंजबेंट पूरी परफेक्ट होती है, इनके रूम्स एकदम परफेक्ट होते हैं, उनके ग्रूप्स एकदम परफेक्ट होते हैं, सब कुछ जॉली इन्वारिमेंट होता है और यह सोल, वहापे कुछ रूल्स होते हैं हमारा गुरूप छोड़के किसी और गुरूप में जा नहीं सकते without the permission of our guide तो अगर हमें कहीं जाना है तो हमें guide की permission लेनी होती है या फिर guide हमें वहापे लेके जा सकते है या फिर वो चीज़ मोया की करके देते हैं जो हमें चाहिए हम higher groups में नहीं जा सकते जब तक हमारी ability या हम deserve नहीं करते हैं इसके लिए वहापे बहुत से educational centers होते हैं अलग-अलग तरिकेशे educational centers होते हैं जो पढ़ना है जिसकी जो इच्छा है वो पढ़ लगते हैं लाइबररी होती है अब इस वो जब क्लास में जाते हैं तो मैंने जैसे बता है कि उनके arrangement होती है वहापे ऐसा उनके exams भी होती है वहापे ऐसा कुछ चीज में होता है कि हम copy करें और उनके arrangement इसलिए अलग-अलग नहीं होती है कि हो copy करें इसलिए होती है कि कोई soul disturb न करें और जो भी soul पढ़ाई कर रहा है वो पूरी ढंग से पूरे दिलो जान से पढ़ाई करें उन्हें बहुते प्रोजेक्ट दिये जाते हैं चोटे-चोटे drawings बनाए जाते हैं जो जो यह पर होता है सारी चीज़े वाप होती है कोई ऐसी कमी नहीं होती है हमारे इस्ते भी ज़्यादा ज़्यादा चीज़े वाप होती है souls बहुत enjoy करते है souls का group gathering भी होता है जो higher souls के साथ होता है अब जब यह gathering में जाते है तो pass होते है उन्होंने दूसरे souls देखे होगे थे अब यह soul वो भी हो सकते है कि जो उनके कुछ friends हो या उनके senior relatives हो जो पुर्षवी पे थे अब वहाँ पे हैं जो अलड़ी मर चुके हैं लेकिन रूल के इसाफसे वो soul इनके पास नहीं आ सकते और यह soul उनके पास नहीं जा सकते without permission बस जाते हुए बोलेंगे और यह इनकी position लेगे वो उनकी position लेके बैठेंगे और जो भी कुछ सीखना है पढ़ना है जो भी कुछ करना है वो करते रहेंगे अब जैसा मैंने आपको बताया था आपकी वो वहाँ पर कैसे दिखते हैं अगर कोई नहीं मरा हुआ होगा वो भी रहेगा वहाँ पर या पर welcome करने आएंगे तो वो soul कैसे है जो जिनोंने जिनकी date तो हुई नहीं है लेकिन soul मुड़े में भी है जब हम यहाँ पर प्रुस्वीड पर जनम हम वही soul word में ही छोड़के आते हैं और बचेवी energy हम लेके नीचे आते हैं अब जो soul word में energy है वह भी वहाँ पर सीखती रहती है काम करते रहती है वहाँ पर भी evolution होते रहता है अब आपे बोलेंगे इतनी सारे arrangement वहाँ पर है तो प्रुसी पर आने की क्या जोड़ते हैं वहाँ पर सब entertainment है movies है groups है home है तो यहाँ पर क्यों आते हैं इसलिए आते हैं कि यहाँ पर सारी कुछ चीजे वहाँ पर नहीं सीखी जा सकती क्योंके वहाँ पर सारा सारा अच्छा है divine है हर कोई हर दुसरे से बहुत प्रेम करता है बहुत आदर पुरुव करेता है respect बहुत है जो हमारे अर्थ पर ही नहीं तो यह चीज़े सीखने के लिए हमें अर्थ पर आना ही पड़ता है और यह difference है वहाँ के learning में और यहाँ के learning में तो वहाँ से compared to soul word अर्थ पर हमारा learning fast होता है बहुत ही fast होता है इसलिए हमें यहाँ पर बार बार आना पड़ता है और यहाँ पर आने के बाद ही हम बहुत कुछ चीज़े सीखते हैं तफ से तफ चीज़े सीखते हैं कंपैशन सीखते हैं अर्फ दिरे धीरे हम यहाँ होते जाते हैं और नेक्स नेक्स स्टेज़ पर हम पहुचे जाते हैं आगे में जाते हैं आपे ग्रूप्स में जब बैठेंगे सब सोल, गपपे और गपशप मारेंगे उनके सब एक्सपिरेंस शेयर करेंगे लेकिन हो सकता है, वो बोर हो जाएं तो उनके लिए क्या करेंगे? उनके लिए भी अरेंजमेंट होती है उनके गाइड्स उन्हें पिक्निक्स पे लेके जाते हैं बहुत से पिक्निक्स होती है जिसको जहां पे जाना है वहां पे वो पिक्निक पे जा सकते है तो कोई बोलेगा मुझे किसी और प्लैनेट में जाना है, कोई बोलेगा मुझे आर्थ पे, समंदर पे जाना है, पाने में खेलना है, तो वापिस उसमें ग्रूप बनाएंगे, कि जिसे जहा जाना है, जिसे जो सीखना है या तर देखना है, जैसे कि पाच लोग बोल रहे है मुझे समंदर भी देखना है पाच लोग बोल रहे हैं मुझे दूसरे प्लैनेट पर जाना है और दस तोल बोल रहे हैं कि मुझे इसी जंगल में जाना है तो उन सारों के लिए एक एंजॉयमेंट की पिकनिक एरेंज की जाती है अब ये पिकनिक के लिए और कुछ एड़वांस सोल होते जो की उन चीजों में परफेक्ट होते हैं ट्रैवलिंग में परफेक्ट है इन सोल्स को हैंडल करने में परफेक्ट है इन सौल को समझाने में परफेक्ट है कब कहा ले तो अभी सारे सोल को उन्हें सुपूर्ट किया जाता है और वह उनका गाइड बनता है और टेमपर रेतिलिग जब तक पिकनिक करके न आएं जैसे हमारे निक सोटिए हम एक पिकनिक का मैनेजर मिल जाता है और सब हमें घुमा इस तरह के से उन्हीं घुमाया जाता है अब मानलो एक ग्रूप है जिसने बोला कि मुझे समन्न ने देखना है बीच पे मुझे एंज्वय करना है तो वो सारे लोग वो सारे स्पिरिट जिने एंज्वय करना है उन सारो को वो और पे लेकर आएंगे और फिर जिसी बीच पे अब उस सारे भीड़बार में आते हैं और उन्जॉय करना शुरू कर देते हैं किसी के ओपर पानी फेकेंगे एक दूसरी के पीछे भागेंगे मस्ती करेंगे उनके लिए बहुत सी सहुलत होती है और यह जो सोल गाइड होते हैं उन्हें पता होता है कि इन्हें थोड़ा सा भी छोड़ना चाहिए उनके पीछे लगना नहीं चाहिए उन्हें बाकाईदा थोड़ा सा टाइम दिया जाता है कि उनके उपर कोई निगरानी नहीं होती लिटरली नो अब्दरवेशन तो उस ताइम पर यह सोल तो इतना हला गुला करते हैं कि पूछो मत फुल टाइम ए या फिर आप उसको डिस्टब कर सकते हो तो यह लोग डिस्टब नहीं करते हैं और हमें दिखते क्यों नहीं है क्योंकि बहुत से लोग डर जाएंगे अचानक कोई सोल सामने आ गया भूत समझ के डर जाएंगे कोई तो जान वापिस छोड़ देगा वाप है लेकिन यह हो स या फिर वह भी थोड़ा सा थोड़ा बहुत एडवांस सोल है या फिर वो समझ सकता है कि यहां पर कोईhay एंटिटी है या सोल है और लोग डरनी नहीं चाहिए इसलिए वो लोग कभी किसी के सामने नहीं आते हैं उन्हें संक्शाष इंल्स्चन भी होते और यह बहुत जंगल में जाते हैं, वो जंगल में एंजॉयमेंट करेंगी, कोई लोग किसी और प्लैनेट में जाते हैं, वहां पर भी करेंगे और उनकी एजूकेशनल पिकनिक भी होती है, जैसा हमार आप फिल्ड वर्क होता है, वैसे उनके लिए पिकनिक भी के आरेंज की जाती है तो मान लो जैसे किसी को कुछ सीखना है अब इने तो इनको सब नौलेज देना ही है वहाँ पे भी सीखना ही है तो अलग-अलग तरीके से सीखेंगे तो ये भी उनका एक पार्ट है कि आप जाओ भाई दुनिया गूमो, वर्ड गूमो, नए नए वर्ड गूमो, प्लैनेट गूमो और वहाँ से सीखके आओ तो इन्हें वाप इस प्लैनेट पे ले के जाया जाता है प्लैनेट की इंफॉर्मेशन दी जाती है ये प्लैनेट ग्यास का है क्यों है इसका importance क्या है इसका वजुद क्यों है इस सारी चीज़े उन्हें समझाई जाती है और यह धीरे धीरे जैसे जैसे हम सीखते जाते हैं यह हमारे stages होते है friends की हम knowledge इकटा करते रहते हैं ऐसा नहीं कि हमें पता नहीं होता है बस हमें उसे activate करना आता और जब तक हम यह सी वेर करते जो किसी और प्लैने में नहीं है और इसलिए हम यहां पे बहुत ज्यादा सिखते हैं और बहुत फास्ट सिखते हैं जो हम सोल वड में भी नहीं सिख पाते हैं सोल वड में उन्हें एजूकेशनल चोटी-चोटी आसाइंमेंट्स दी जाती हैं कि आप यह बनाओ वो बनाओ जैसे कि किसी को बोल दिया, किसी को असाइंमेंट्स दी आपको चुवा बनाना है किसी को बोल दिया, आपको फिश बनाना है तो बहुत से funny things होते हैं friends को आपे कोई सोल होते हैं, start करते हैं, चुए का कान बनाते हैं आख नहीं बन पाती है, उनको बहुत टाइम लगता है, कुछ-कुछ सोल तो इतने एक्सपोर्ट होते हैं, पाच मिनिट के अंदर पूरा चुहा बना देते हैं, और उनसे भी कुछ एडवास सोल होते हैं, जो बस सोचते हैं, और चुहा रेडी हो जाता है, तो ऐसे ही वो सोल कि आख तो बना पाती है, लेकिन उसे नाख नहीं बनता है, उसी में स्टक हो जाती है, और उबाजों में देखती कि दूसरे न तो पूरा चुहा बना लिया, और जस्ट दस सेकंड के बाद देखती तो पूरे स्कुल में, रूम में, इधर उधर चुवे दोड़ते रहते ह इतने कम समय में कैसे बना लिया, यह तो 10-15 टाइब की छुगे, मैं भस सोच्टे गया, मैं ने जस सोचा और बन गया, मेरे ले तो बस सोच नाहीं काती है, तो यह उनके ऐसे ही ऐसा Алइम घोते है, कोई चुवा बनाएगा, कोई और एक प्लानेट पे एनिमाल बनाएगा, तो ऐसा एक एडवांस टोल था, जिसे एक असेंडमेंट डी थी, कि आपको एक एनिमल बनाना है, तो उन्होंने एनिमल बनाया था, जिसे उन्होंने नाम दिया था रैनुला, और जैसा ही एक प्लैनेट है, जिसको दो सन है, दो सूरिय के बीच में है, और वहां पे एक ऐसी आगई है, जो बाकी के सारे प्लैंट को खा रही है और मार रही थी, और ये तो ऐसे ही बढ़ रही है, बस बढ़ रही है, तो वह खतम कैसे होगी, वहां के एनिमल भी उसे खा नहीं रहे थे, तो इसलिए जो एनिमल बना सकते हैं, जिनके पास ते सारी ताकदे आई हुई ह जाकर उनके पास जो स्किल्स है, वो एडवांस सोल को ऐसे प्रोजेक्ट दिये जाते हैं, उन्होंने एक एनिमल को बनाया, जो कि गोड़े इतना बड़ा है, हमारे अर्थ के गोड़े इतना बड़ा है, और उसका मू थोड़ा सा अलग उन्होंने बनानी है, जो हाती की सू पुछा गया कि इसको कितना समय लगा आपने बनाया उन्होंने बोल लिए तो बस सुबह से चार लू किया शाम तक मेरा खतम हो गया वापय से दिन और रात्नी होती हमारे कंपेरिजन के इस आप से उन्होंने बताया तो इतने जल्दी बना लिया हाँ बना लिया और के इस जुछ से आनिमल बनाने के लिए तब तक वग्रास बहुत बढ़ गई थी और उनने बहुत से आनिमल वहांपे पहँचे और उन सारे आनिमल ने सिर्वव ग्रास खाना शूरू कर दिया और उहां के प्लैनेट को उन्होंने बैलंस कर दिया तो फ्रेंड यह बहुत इंपोर के लिए बनाई गई गये और हम यह सूचते हैं कि हम बहुत है bir उन rely हैर हम फिर हम उन्हारे आंडर है यदि या फिर हम ममोरे वट अराश्र Caesar रहे यह इन27 के लिएur इसन फिर्ये इस वरने मसा शचते हैं कि हम करें और यानारे में अन्येमिल फिर DM करें हमारे फैशन के लिए उनकी स्कीन लेके जाते और उन्हें मारते हैं यह सब सच में बहुत बुरी चीज है इसलिए सोलवर्ट से ऐसी बहुती चीज़े जो हम सीख सकते हैं और इसलिए हम लोगों को यह टॉपिक लेने के लिए भी अच्छा लगा कि हम आपको यह चीज़ भी बता सकें अब हर कोई तो यह ऐसा ऐनिमल नहीं बना सकता है और हर कोई जो डॉक्टर सोते हैं वहाँ पे नहीं जा सकता है हर कोई पिकनिक एरेंज नहीं कर सकता है हर कोई गाइड नहीं बन सकता है उनके लिए हर एक स्टेज़ होते हैं, जैसे हमने बोला कि एक न्यूबॉन स्टेज है, जो जस्ट पहले बार आया हुआ है, इनसान के बेश में या फिर उसने इनसान का रूप लिया हुआ है, और दूसरा एड़वांस होगा, जिसे हम बेबी सोल बोलते हैं, तो जैसे हम इह हमारे पास इतना नॉलेज आया हुआ होता है, कि हम किसी को सिखा सकते हैं, रिस्पोंसिलिटी ले सकते हैं, किसी के हम स्पिरिट गाइड बन सकते हैं, वहां से हमारा अलग जर्नी शुरू होता है, रिस्पोंसिबल जर्नी शुरू होता है, और जब हम ब्लू तक हो जाते है light blue तक उस वक्त हम इतने evolve हो जाते हैं कि हमें पुरुट्वी पे जनम लेने की जरुवत नहीं है incarnation लेने की जरुवत नहीं है उन्हेंने बताया है कि यह जो blue souls होते है earth पे जितना population है उसके सिर्फ 1% होते है 1% ही लोग earth पे blue रहेंगे यानि की advanced soul रहेंगे और जो light blue है वो थोड़े से 2 या 3% रहेंगे और जो yellow है यह 10 to 20% रहेंगे और बचा हुआ पूरा population पूरी जनता आप white से लेके आप yellow तक है आप सोच सकते हो कि पृत्वी पे आज जो है वो किस तरीके से लोग हैं और यह सब जो इवाल होके आगे जा रहे है soul word में soul word में वो क्या क्या कर रहे होगे कितना काम होगा और कहा का पे वो होगे तो जैसे यह बड़े हो जाते हैं souls आगे चले जाते हैं एक evolutive stage पे पहुँच जाते हैं तो उनके लिए choices होती है या तो आप पूरे जहाद से source में आए हैं वहाँ पे आप source में विलिन हो सकते हो या फिर आप ऐसे कुछ गुरू बन सकते हो कि जो और ते लोगों को soul word में रहे के evolution करें guide करें, help करें हमने बहुत से master का नाम सुना है वो लोग यहाँ पे होते हैं जब हम चाहिए वो हमारे लिए आते हैं लेकिनों soul word में रहे के ही हमारी मदब करते हैं और कुछ soul होते हैं जो जैसे हमने बोला कि हर कोई वहाँ पर डॉक्टर नहीं बन सकता और डॉक्टर के लिए भी वो ऐसे ही soul होते हैं कि जो evolved होते हैं और advanced होते हैं उनके साथ compassion चाहिए उनको वो पूरा knowledge होना चाहिए वो deserve करना चाहिए कि उन्हें वो particular position मिले हर कोई soul उसके इसाफ से choose करता है उसे क्या करना है कोई आगे का और advanced journey लेता है कोई बोलता है कि नहीं मुझे अर्थ पे बार-बार जाना है तो मैं अर्थ पे जाके लोगों को help करूँगा वो एक बन सकते हैं कोई बोलता है कि मुझे में वो creativity है कि मैं creation करता हूँ तो वो creator के साथ जुड़ जाते है और कुछ चीजे create करना शुरू कर जोते हैं जैसा कि अभी मैंने बोला कि रेनूला किसे ने रेनूला create किया कोई soul होते है जो compassionate होते है इन्वार्मेंट की साथ उन्हें environment से बहुत प्यार होता है तो उन्हें environment care taker बनाया जाता है जो earth में आके plant kingdom को पूरी तरीके से care करते है उसे पूरी तरीके से keep करते है और नरिश भी करते हैं उनके साथ बात करते हैं जिस जिस की कमी है वो आपे बना के दिया करते है जो हमें पता अभी नहीं चलता है हो सकता है हो human form में आके काम करें हो सकता है हो soul form में ही आके काम करें और और भी कुछ soul होते हैं यह तो मैंने आपको इतना बता है कि जो soul आ चुके है advanced soul चुके है या फिर intermediate stage में है लेकिन और हम यहाँ पे मरने के बाद वहाँ पे जाते है इसके पहले की और एक stage होती है जहाँ पे बहुत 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 compassionate जिनको सिर्फ love और love और unconditional love जिनके पास है हर एक के characteristics होती है वो soul वहाँ पे होते है जैसे हमारा birth होता है soul से, source से तो हमें वो लोग maternity home में जिस तरीके से बच्चों की care की जाती है वहाँ पे उनकी care की जाती है और वो सब souls होते हैं जो care करते है advanced souls उन्हें वहाँ पे mother बोला जाता है वो बिलकुल अपनी मा की तरह वहाँ पे हमारा care करती है और वहाँ पे identification होता है हर soul का यह इसके characteristic क्या क्या है यह किस planet पे जा सकते है तो वहाँ पे और एक identification होता है कि यह soul है जो brave soul है जिसे हम अर्थ पे भेच सकते हैं फिर उन्हें specially अलग से एक treatment दी जाती है उन्हें पूछा जाता है कि आप अर्थ पे जाओगे क्या अगर उन्हें ने हाँ बोला तो उन्हें एक special treatment दी जाती है वो जो अर्थ पे आने के लिए उनको prepare किया जाता है और वहाँ पे वो compassionate souls होते हैं जो हमारी मा की तरह हमारी पूरी देखभाल किया करते हैं यह होते हैं advanced soul plants अब यह तो हो गया soul word जहां पे soul चले गये हैं लेकिन ऐसे बहुत से soul होते हैं कि जो पूर्थी पर ही अठके रहते हैं और पे ही अठके रहते हैं जिने हम earthbound soul बोलते हैं जो कि soul word में पहुचते नहीं है उनके बहुत से reasons भी हो सकते हैं कि वो soul word में खुद जाना नहीं चाते जिने कुछ ऐसा लगता है कि हमारे कुछ चीज़े बची हुई है या फिर हमारे love drown हमें जाने नहीं दे रही है मुझे उनकी care करना है ऐसे बहुत से soul यहां पे अठके हुए होते हैं वो भी unattended नहीं होते हैं यहां पे उन्हें भी attend किया जाता है ऐसा एक soul है जो मरता है एक lady की story उन्हें ने बताई है कि उसका बेटा होता है वो उसे छोड़के चला जाता है और इसकी जो property होती है इसे ऐसा लगता है कि मेरे बेटे को ही देना चाहिए और कुछ दिनों के बाद में यह मर जाती है उसे पता नहीं उसका बेटा कहा चला गया और फिर यह मरने के बाद इसके अंदर एक इच्छा अधूरी होती है कि मेरी property मेरे बेटे को जानी चाहिए तो मरने के बाद बहुत से लोग वहाँ पर आते property लेने के अज़ा करने के लिए तो वहाँ पर ही अठकी हुई होती है वह soul word में नहीं जाती है क्योंकि उसकी इच्छा पूरी नहीं हुई है वहाँ पर ही रुकी हुई है और वो जो भी कुछ बंदे आएंगे जो भी कुछ लोग आएंगे उस property को खरिदने के हो उनके आख सामने अपियर हो जाती थी बूत की तरह और वो सब भाग जाते थी तो वैसे वो हांटेड प्लेस करके डिकलेर हो जाती है तो अब यहाँ पर बैटी हुई है वहाँ पर ही रुकी हुई है अब कितने साल रुकी कि उसके उपर डिपेंड है या तो वो उसके बेटे को प्रॉपरिटी न मिल जाए या फिर उसे खोर्सपुली उपर लेकर जिना जाया जाए तो वो सोल भी अनटेंड नहीं होते हैं कुछ बहुत से हाईर सोल्स होते हैं सोल वड में जिनका काम होता है पेट्रोलियूम करना और ऐसे सोल को उनका mind diot करना या फिर उनको convince करना कि भई यहाँ पर रुकना अच्छा नहीं है आपका evolution नहीं होगा आपको सोल और में आना चाहिए तो वो सोल वहाँ पर आते हैं उन्हें अटेंड करते हैं उनके साथ friendship बनाते हैं बहुत अच्छी तरह के से friendship बनाते हैं यह स उसके साथ में friendship करेंगे बहुत दिनों तो उसके साथ में रहेंगे इतनी best friendship करते हैं इतने best friend बन जाते हैं कि वो जो सोल होता है अटका हुआ सोल वो सारी चीजे उसके साथ शेयर कर लेता है और फिर अगर यह इसे convince न कर पाएं तो उसके लिए arrangement की जाती है मान लो यह जो ल जाने के लिए रेडी नहीं है क्योंकि उसकी एक three will भी होती है जो हर एक को माननी पड़ती है और हमारे guide हमें कभी force नहीं करेंगी कि आपको यह करना ही है तो इसके लिए यह soul एरेंज करेंगा उपर जाके इसके बेटे को कही ना कही से वह आपे भीज दिया जाए तो जब इसका बेटा कुछ नया जनम लेके आएगा और वो प्रॉपर्टी पर्चेस करेगा या फिर उसे प्रॉपर्टी दी जाएगी तब यह वहां से soul ओर में जाने के लिए रेडी होती है तो यह एरेंजमनी पर की जाती है हर जगा पर एवरिवेर souls are always attended तो यह थोड़ा बहुत था friends, soul के बारे में, soul word के बारे में और बहुती चीज़े है वहां पर जो मुझे बहुती चीज़े याद भी नहीं है और बहुती चीज़े बहुती चीज़े बाताने के लिए अब इतना वक्त भी नहीं है तो आपको soul word अच्छा लगा होगा Thank you, thank you, thank you, thank you Spirit world को, कि हम आपे क्या-क्या करते है मैं सोचते हूँ, अगर आप इस पे विश्वास करते हैं और meditation करी रहें और विश्वास करेंगे तो अब आपको मौच से डर नहीं लगना चाहिए अपने true home जाने के लिए क्या डर? बल्कि हमारे लिए तो life, जब यहां से हम चले जाते हैं, उस दुनिया में जाते हैं तो उसको कहते हैं, graduation day उस दिन तो celebration होना चाहिए कि हम अपने घर वापस जा रहे हैं अपने pre-ajunों के पास जैसे यहां pre-ajun है, वहां पे भी हमारे pre-ajun है यहां से कहीं ज्यादा है और सबसे main चीज न वहाँ पे कोई कश्ट है, न दुख है न कोई competition है, न jealousy है, न hatred है सिर्फ प्यार ही प्यार, प्रकाश ही प्रकाश, ग्यान ही ग्यान और कोई किसी को नीचे नहीं करता आपको जो सीखना है वहाँ पे सीखिए वहाँ इतनी खुशी, इतना आनंद, इतना प्रकाश है कि कहा जाता है कि यदि हम सभी लोगों को याद करने के लिए दे दिया जाए कि वो दुनिया कितनी प्यारी है यकीन मानिये आदे से आदे कि लोग भाग जाएंगे suicide करके कि अरे भाई वो तो तो तुनी ख्यारी दुनिया है कहां यहां फसे वे हैं आपन वही रोज का एक्जाम वही है ना प्रिति वही रोज के एक्जाम फिर मम्मी की डाट कॉम नहालो पापा ने बोला ये करो वो करो उफ वहाँ नहाना न खाना न पीना मढ़िया एकदम रिलाक्स इसी लिए हमारी यादों को मिटा दिया जाता है अपने ट्रू होम की ताकि जब हम यहाँ पर रहें तो बहुत सीरियसली इसी को अपना घर समझ के हम हर चीज सीखें अगर हमको वहां की याद आ जाएगी तो हमारा यहाँ पर रहने का मन नहीं होगा तो इसी लिए जब बच्चा पैदा होता है नाल काट दी जाती है तो उसकी सारी यादों की स्मृतियां कट कर दी जाती है तो जब अगर हमको जाना ही है जो भी जन्मा है वो तो जाएगा ही तो जब जाना ही है तो अरे भाई कोरोना से जाओं की हार्ट अटेक से जाओं की डाइबडी से अपने ही तो घर जा रही हूं न मैं तो इतना है तो वा क्यों करना अगर कुछ काम अधूरा रहे गया है तो आके कर लेंगे क्या जिल्दी है पर डरना क्यों हम आत्मा आत्मा करके डर रहे हैं मेरे पास कई फोन आती है वाटसप आता है कि डर लगता है डर लगता है क्यों डरना आप रोज नींद में एस्टर वर्ल जाते हैं अपने फ्रेंड्स लोगों से मिलने अपने रिलेटिव लोगों से मिलने जो अपने डिपा आज मैंने उसको देखा था बिल्कुल वैसे ही जब हम हर रात को वहाँ पे जाते हैं तो वो वर्ड हमारे लिए अपरिचित नहीं है पर सिर्फ वही आत्मा वहाँ जाने से डरती है जिसके पास ग्यान नहीं है जिसके पास ग्यान नहीं है वो मौत के बाद अपने शरीर में खुस्ते की कोशिश करता है क्योंकि वो अपने को शरीर समझ रहा है अपनी मां को समझ रहा है कि यह सारे ब्रह्मान जब तक के रहेगा तब तक के यही मेरी मां है यही मेरी पत्नी है यही मेरे बच्चे है तो वो जो अग्यानता है जो उसका शरीर से मौ है वो उसे आगे नहीं जाने देता, वो यहां पर भटकते रहता है, और खास कर वो लोग जो बहुत नेगेटिव होते हैं, जो दिन रात नेगेटिव काम करते हैं, मौत के तीन दिन के बाद, जब हमारे Spirit Guides और हमारा Masters आते हैं, और हमें लेख जाने के लिए कहते हैं, तो जो बहुत नेगेट के कारण इतना अंधेरा रहता है, कि न वो अपने Spirit Guides को देख पाता है, न सुन पाता है, और नहीं उसकी कोई भाशा को समझ पाता है, कि अब उसे जाना है, तो Spirit Guides क्या करेंगे, अरे भाई चलो, अब यहां का काम खतम हो गया, चलो, बहुत में लेगा, नहीं, मैंकर तो क सुना ही नहीं दे रहा, वो तो इसी शरीर में आऊंगा, अपनी ही बीवी के पास रहांगा, मेरी माँ है, मेरे बच्चे है, तो Spirit Guides छोड़के चले जाते हैं, कि ठीक भाई जा, तेको जितने डाइम रहना है, मेरे को क्या करना, उनके पास और भी बहुत काम है ने बटा, उनक चले जाते हैं, फिर वो अर्थ-bounded souls यहां पे खूंते रहती हैं, जिसको हम प्रेत कहते हैं, या भूत कहते हैं, जो भी कहते हैं, पर वो हमको हाम नहीं करते हैं, वो अपनी इच्छा को पूरी करने के लिए रुखती हैं, और जिस समय धीरे-धीरे उसको ग्यान आता ह है, उसके सामने प्रकाश आता है, उसका अंधकार हटता है, तो उसको अपने spirit guide दिखते हैं, फिर वो आगे की यात्रा करता है, पर हम इतने सवागिशाली हैं कि हमको ध्यान का मार्ग मिला, हमको इस soul science को जानने का मौका मिल रहा है, आपको मालुम चल रहा है कि आप होम में जाना है, और रही बात हमारे parents की, हमारे बच्चों की, हमारे husband wife की, इस जनम के आपके बंधन हैं, कितने ही जनम ले चुके, कितनी ही शादियां कर चुके, कितने ही बच्चे पैदा कर लिए, किस किस से मो रखो गए, तो सांस तूठी, आपको वहीं पे मो छोड़ द आप सभी लोग detached हो जाओ अपने परिवार से, पती सभी को प्यारे होते हैं, पर आपको वहाँ जाना अकेले ही है, आए अकेले हो, जाए अलग, अकेले ही है, सिर्फ यहाँ कि आपके संगी साथी हैं, जो आपको सिखाने के लिए आपने चूस किया है, रोल प्लान करके उन इस मालूम है कि मेरी आगे की यातरा बहुत बची भी है, तो वो इनसान मौत के बाद जब अपना दासंसकार दिखता है, तो खुशी-खुशी, राजी-राजी, एक सेलिबरेट करते हुए कि चलिए, मेरा एक जनम पूरा हुआ, उल जनम में मैंने कितने अच्छे अनुभ के लिए, हमारे लिए टाइम और स्पेस माइने रपता है, आत्मा के लिए नहीं रपता है, वो खुशी-खुशी आगे की यातरा करेगा, और जिस तरीके से उन्होंने बताया, बिल्कुल ठीक बताया कि जब हम जाती हैं, तो हमारे बिलवेट, हमारे मास्टर्स हमको लेने आते हैं, बहुत प्यार से रिकवरी रूम मिले जाती हैं, हम अपने एस्टर्वर्ड में पहुंसी चीज़े सीखते हैं, आप लोगों ने इंडिन आइडल यहां और भी सिंगिंग के जो आते हैं, उसमें देखा होगा कि कोई-कोई गरीब घर के बच्चे लोग, बहुत ट इंडिन खंड होते हैं, जिसके बारे में कभी और चरचा खरेंगे, लोवर, मिडल, एंड हाई एस्टर वर्ड, तो वो सोल्स क्या करती हैं, जैसे हर आत्मा दो आत्मा दो जनम के बीच कितना भी साल ले सकती है, जाए वो 20 साल ले, 30 साल ले, या तुरंट ले, तुरंट व है, या जो अपनी बॉडी से बहुत ज्यादा मो रखते हैं, सिर्फ वही तुरंट आती है, नहीं तो बाकि सभी आत्मा ये रिलाक्स करती है, कि अब अराम से अपना सीखेंगे, पढ़ेंगे, अपने माइंड को अच्छे से सोचेंगे, कि हम अगले जनम में क्या बनना है, तो वो जो सोल्स होती है, जिनको सिंगिंग में आगे करना है, जो डांसिंग में आगे करना चाहता है, वहाँ एस्टर वर्ल्ड में इसकी ट्रेनिंग लेती है, पकायजा ट्रेनिंग ली जाती है, बड़े-बड़े मुजिशियंस, बड़े-बड़े डांसर उनको ट्रेनि इस सब्जी वाले का बेटा बनूगा इस रिक्षा वाले का बेटा बनूगा और अपने टैलेंट पे लोगों को दिखाऊंगा उस गरीबे की दौर में भी वो सीखेगा एक-एक मिनट के लिए एक-एक अनुभाव के लिए वो कोई भी प्लान कर सकती है और हमको लगता है बा अच्छी सुन से हम दूसरे काम करने के लिए हैं तकता है प्रीती जी शिवांगी जी ऐसे ही किसी दिन जूम क्लासेस में ज्यान बाटते वे मुझे दिखे मेरा बहुत मन होता है कि आप सभी लोग मास्टर बनिये क्योंकि सिंग डांसर तो मैं नहीं हूं पर अगर एक मास् से नहीं मिल सकता तौ मेरे खिल से काफी टाइम हो गया तो इस टॉपिक को बन करें इसको और भी बहुत बार हम बार बार बोलते रहेंगे हनां तो फैंक व ऐंकियो फैंक मेरे सारे फ्रेंड्स लोग जो साड़े दस बजे तक क्या आप लोग सुन रहे हैं हमारी बातों को मैं आप लोगों को अन्म्यूट कर रही हूँ आप खेमचंजी से या मुझसे जो भी क्वेस्चन पूता हैं आप पूछ सकते हो ताकि रात को सोते समय कोई आपको डाउट नहीं रहे मैं हां मैं आत्मा का विज्ञान समझ में आया और मैं क्या हूँ यह भी खोड़ा खोड़ा यहने तुमारी आवाज में बहुत डिस्टरबंस है कुछ करो डिस्टरबंस हारा है शहां में इसका वाद्मा को हमने रहे है लेकिन पर्मारी का सीथ रहते है किया है श्णा वोंते Intelli सब्मक कर एनता है यह थै कर बोखंड दिस्टरबंस है मोजी भी समय कर नहीं आ रहा है um पूरवज है वो सब बताते आ रहे कि अपने बाद में हिसाब होता है पाप पुन्य जो भी कमाया हुआ होता है अपने तो उसका हिसाब अपने को उपर जाके देना पड़ता है तो अभी जो हम लोग जो सीखे है उससाब से तो all the souls are treated very nicely तो उसमें ये पिट कैसे बैठेगा लएक, what is the criteria for this life? Actually ma'am, जैसा कि हमने पड़ा है या फिर सुना है कि मरने के बाद ये होता है वो होता है अगर आपने बहुत पाप किया है तो आपको उपर जाके कड़ाई में डालेंगे और आपको खौलते कड़ेंगे तो ये सब जूट है, जूट इन देसेंस ऐसा नहीं होता है अगर अभी आप सोचो, मुझे बच्पन में भी ये सवाल आता था, मैं छोटा सा, बहुत से मूवी देखा था, उसमें बताया जाता था कि यहाँ पर अगर हमने देह छोड़ दिया, हमारे बाड़ी अगर छोड़ दी, तिरिफ हमारा सोल उपर जा रहा है तो सोल तो एक एनरजी है, और यहाँ पर अगर हम हिंदू है तो हमारा सो बाड़ी भी तो जला दिया, तो उपर जाके किसको फ्राइ करेंगे तो सोल जो हमने बोला, वह से कुछ चीज़े हम पूरी तरी कैसे नहीं बता पाया हूं नहीं, no doubt, but एक और प्रश्शन था मन में की, जो पाप पुन्य यहां होता है, बहुत सारे लोग बोलते हैं, बहुत पाप किया है, यह है, तो हम विल ही गेट इस, उसको उसका, तेला कसा मिलना थेचे सगे, डीज और वाटेवर इज़े बोलने दीजे थोड़ा, तो अरे धरम पुरोहित लोग है ना, उस समय भी मेल डॉमिनेटिंग समाच था, हाना? उन लोगों ने कमाने के लिए लोगों को इतना डराया, ताकि हम श्राद करें, पंडितों से पुजा कराएं, अरे हम देंगे नहीं, तो वो खाएंगे क्या? हम को भाया गया, हमको मिस्ग साइड किया गया, और ये चलते आई, चलते आई, स्वर्ग और नर्ख उपर में नहीं है, स्वर्ग और नर्ख पृत्वी पर आप अपने लिए बनाते हैं, अगर आप यहां पे खुश है, तो स्वर्ग में हैं, और यदि यहां पे आप दुख में, गिल्ट में, परिशान होके जीवन बिता रहे हैं तो नर्क है वहाँ पर सोल लेवल पर आपको कोई जज नहीं करता कि आपने गलत किया या सही किया कोई हमको न चिलाता है न डाटता है न कोई सजा देता है हमारे जो कर्थ वो आप पाप अर पूर्ण ने बोल रहे हैं तो सिर्फ गाइड किया जाता है कि अब अगले जनम के लिए आपकी ये पैंडिंग फाइल है, हर करम से हमको कुछ न कुछ सीखना है, जिस कारण हमने वो करम किया, अगर मैंने इस जनम में चोरी की, तो उस चोरी का कारण क्या था, क्या डर था, या कोई फॉल्स बिलीव थी वो कारण को जब तक कि मैं नहीं समझूंगी, तब तक कि मुझे उसकी सजा काटनी है एक गरीब के रूप में, या ऐसा जनम लूँगी, जहांपे मेरे घर में चोरी हो जाए, ताकि वो मैं दर्द महसूस करूँ, और उस कारण को, जिस कारण से मैंने वो करम किया, उसका ल बना के प्रिथवी पर आते हैं, हमें कोई थोपता नहीं है कि इस जनम में आपको इतने ही करम काटने हैं बुरे या अच्छे ही, वो हम चूस करते हैं और हमारे मास्टर हमको गाइड करते कि नहीं, आपको इतने अच्छे और इतने बुरे करम लेके जाने हैं प्रिथवी और आप lesson भी पढ़िये और आप अपना evolution भी करते जाए और हम उसको लेकर आते हैं बाकी आत्मा के level पे चाहे कोई suicide करके जाए जिसको हम कहते हैं कि suicide तो जगन अपराध है उसको नरक में सजा मिलेगी ऐसा कुछ नहीं होता वहाँ पर भी जाते हैं तो guide उनको प्यार से समझा की recovery room में ले जाके recovery कराते हैं और उनके अगले पाट को थोड़ा सा कठिन बना के फिर बेजते हैं पर वहाँ पे कहीं पे भी भेदभाव नहीं होता वहाँ पे कुछ भी ऐसा नहीं होता जो आपने सुना है सारे शास्त्रों को जो हमको डर बैठाता है वो शास्त्रों को एक किनारी में रख देना चाहिए उन्हें बिल्कुल भी नहीं पढ़ना चाहिए जो विश्टु पुरान डेथ के बाद बोला जाता है मेरे मदर के नहीं मेरी मदर को नहीं में और मेरी ब्रदर के टाइम में यह विश्टु पुरान कहते हैं, विश्टु पुरान के लिए लिखा गया है, और क्यों लिखा गया है, शायद लोग छत्री देंगे, खाना देंगे, सब्जी देंगे, ब्राह्मनों के घर भरे रहेंगे, यह शायद ऐसे भी हो सकता है माम कि उसकी वज़े से यह भी किया होगा कि लोग यहां पे कम पाप करे हो या जो भी हो कुछ एक डर मन में रहे कि बाद में मुझे इसका यह हिसाब देना है कभी ना कभी. अगर वो वाकई इमानदार होते हैं अर्चना जी, अगर वो वाकई इमानदार होते हैं हमारे धर्मपुरी, तो वो हमको कर्म सिद्धान पढ़ाते हैं, दरूर पुरान नहीं पढ़ाते हैं, वो हमको समझाते कि कर्म सिद्धान क्या है, एस्ट्र ट्रेवल क्या है, सोल समझाएगा वो हमारे ब्रह्मरिशी प्यारे हमारे जो गुरू है उन्होंने एक मिशन रखा हुआ है कि इस घर में इस धर्ती पे जितने लोग है उनके पास सोल साइंस पहुंचे लोगों के दिमाग में से डर हट जाए कोई आपका श्राद का आपके पिता को और माता को नही और जब जाओ इस दुनिया से जब विदा हूँ बिना डर के जाओ इंजॉय करते वे जाओ मैंने अपने बच्चे को कहा है कि जिस दिन मेरी डेथ होएगी बेटा न उस दिन अपने बाल देना है तुमको न तुमको कोई ये पंडितों के श्राद और ये तेरा दिन की कैस करा है कि कुछ भी नहीं करना है क्जै मुझे है मेरे चांड एक जन्यों क कौन पैना रहा है क्या विद्छा नगों जन्ही सिर्फ ने अर कि सब लोगों को संजहाऊ और वही मैं आप लोगों को कह रही हूँ कि आप अपने दिमाग से हटा दीजिए आ बहुन से से लेंगे हम लोग इन से रिलेटेड ताकि आप लोगों का डर दूर हो और मैं कुछ एक और बात कहने वाली थी हाँ जो आप कह रहे हैं तो छोटी सी कहानी बताऊंगी बहुत प्यारी सी यह मीठी कहानी कबीर किसी के घर में कुछ काम करते थे कबीर जुलाहे थे आपको मालम है पर वो किसी कहां काम कर रहे थे तो उसने कहा कि कबीर आद मेरे पिता का श्राद है यह बाल्टी लो और गाय को दूग के तो आ जाओ क्योंकि खीर पकानी है पंडित आने वाला है तो वो कहता है जी मा श्राद कर लेता है और फिर उसको ढूंते ढूंते जाता है और कभीर को पाता है एक खेत में और वो खेत में गाय के पास ऐसे बैठा हुआ है कभीर बिल्कुल ऐसे तुम पागल हो गया हो क्या कभीर मैंने तुम्हें बहेजा था गाय का दूद लेने के लिए कि श्राद है त तो तुम गाय के पास बैटे एंवे हो बालटी पकड़के. हो बोले कब से तुम एने बालटी पकड़ा है? रहां गाय खड़ीजी थोड़ी तूर पे 1-10 कदम की साथ क्टम की साथ कर्राईगे. और बोलता है कभी कि मैं इसको बार-बार बोल रहा हूं, इसमें दूद दे, दूद दे, दूद दे, गाय दे ही नहीं रही है दूद, तो बोले कभी तुम पागल हो गया, दूद देने के लिए तुमको गाय तक के पास जाना पड़ेगा, उसको दोहना पड़ेगा, बोले ऐसा है क्या, मैं सोचा, जब यहां की खीर आपके दादा को spirit world में मिल जाएगी वो जहाँ चले गए हैं यहां की खीर वहाँ मिल जाएगी तो यह तो पांच कदम की दूरी पे गाई है वो मुझे क्यों नहीं दूर दे सकती आप समझे गए इस कहानी का मतलब येस आरे रिष्टे नाते आपके इस प्रिथ्वी पर है उसको बहुत प्रेम पूर्वपने भाव श्राद करने से अच्छा है जो जिवित है उनको भरपूर प्यार को उनकी सेवा करो जाने के बाद उनको बहुत प्यार से याद करो बस इससे जादा कुछ भी नहीं वोलूंगी समझदार हो, समझदार को इशारा काफी रहता है ठीक है? ठीक है? ठीक यू और कोई ठीक यू माम, ठीक यू वही मच अर्शनल जी आप ठीक यू तो इस प्रिट का वोल्ड की कोई एक दू बुक्स का में नाम डालूंगी आप एमेजों से मंगा के पड़िये, हाना? ठीक यू और किसी को कोई डाउट हो? ये संतोज जी? मैं मैं आपने जो बता है कि आफ्टर देट पीज दिन तक सूल रहती है यहीं पे ना? तो वो मतलब कि क्यो रहती है और क्या करती है ये बस ठोड़ा सा जैसे हम मरते हैं हमारी एठरिक बोड़ी धीरे धीरे नश्ट होनी शुरू हो जाती है क्योंकि वो एनरजी बोड़ी है दो दिन में तीन दिन में वो भी डिजॉल हो जाती है जिस समय हम मरते हैं उसी समय हमारी फिजिकल बोड़ी और astral body की cord जो silver cord मैंने बताया था उसको काट दिया जाता है permanent जब हम astral travel करते हैं तो हम astral travel करते हैं तब हमारा silver cord रहता है कोई दुनिया का इंसान हमारे silver cord को नहीं टोड सकता न काट सकता न कोई हाम कर सकता पर जब मृत्यू होती है तो वो permanent कर जाती है तो जैसे बच्चा पैदा होता है उसका umbilical cord सूपता है हाना आपन नाभी से काटते हैं बच्चे का तो दीरे दीरे उसकी नाभी का भाग गेता है बेकुल वैसे ही silver cord भी सूप जाता है उसे तीन दिन का time लगता है और आत्मा चाहे कितना भी हम ग्यान ले ले थोड़ा अपने परिवार से अपने शरी से उसका मो रहता है तो अपने घर के आसपास खूं सकती है रह सकती है पर जो ग्यानी पुरिश है वो तीन दिन भी इंतजार नहीं करते हैं वो आगे चले जाते हैं फिजिकल बॉड़ी जल गई उसे दिन चंतोष जी तीन दिन दके एथरिक बॉड़ी या दो दिन में दीरे दीरे डिजॉल हो जाएगी खतम हो जाएगी फिजिकल और एथरिक बॉड़ी यही रह जाएगी बच्ची कौन से हमारी थर्ड नमबर की एस्ट्र एस्ट्र बॉड़ी आगे ट्रावल करेगी जलाया सिर्फ इसलिए जाता है ताकि आत्मा का अप्टी शरीम से मोग खतम हो जाए जो गुरुम होते हैं जो समाधी अवस्था को पार कर लेते हैं उनको कभी भी नहीं जलाया जाता उनकी समाधी बनाई जाती है क्योंकि हमको मालुम है कि वो आगे अपनी यात्रा जरूर करेंगे और उनकी जो बॉड़ी जब कोई एनलाइटन हो जाता है परसन तो उसकी एक-एक सेल उसकी बोन की एक-एक सेल उसकी पूरी शरी की एक-एक सेल light energy हो जाती है और उसमें जो पावर होता है जो एक बुलते हैं न प्यूरिटी और वो जो रहता है वो हम नश्ठ में करना चाहते हैं तो ऐसे समाधी प्राप्थ, बुद्धत प्राप्थ लोगों को हम समाधी बनाके रख लेते हैं ताकि वहाँ पर उर्जा बनी रहें भगवान बुद्ध की साथ जगह है समाधी मेरे ख्याल से आप लोग गूगल सर्च कर लेना हमारे जो पत्री सहर हैं उनके गुरु हैं उनकी भी करनूल के थोड़ा आगे में नंदी बरम में उनकी समाधी है ओशो की समाधी पूने में हैं ताकि उनकी एनरजी हमेशा हमारे साथक लोग महसूस कर सकें और वो तीन दिन तक के यहां नहीं रुखते हैं वो चले जाते हैं जिनको ग्यान है अन्हा तब तक कि अपने घर के आसपास गुमेगा और जो काम करना होगा और वो भी उनी को करती हैं जो बहुत डरती हैं तो डरना भी नहीं चाहिए Thank you Ma'am, मैं यह सब में बिलीव नहीं करती हूँ वो शराद करो ये करो इन फाक्ट हम लोग घर में भी मेरे फादर-िलो का शराद वो ब्रामन भोग वोग सब बन करके हम लोग अनाताश्रम में खाना देजे हैं We have stopped that procedure only कि ब्रामन भोग करो ये करो और इसको नहीं मिलता है उसको दो This is the procedure which we have started in our family also बिल्कुल, बिल्कुल आप वहां पे पैसा बिल्कुल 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 नहीं उससे तो अनाताश्रम में देदो ना वो बच्चों को थोड़ा अच्छा खाना तो मिल जाएगा एक दिन उनके नाम से और उनको भी तो शांती मिलेगी यह उनको नहीं करो तो मेरा तो एक ही है है कि कि बच्चे को बढ लिए आप पैसे जानने कर सकते तो इनको है नेए वो भी करते हैं हमारे गाओं में जितने भी गरीब बच्चे हैं जिनको पैसे की वज़े से पढ नहीं नसीब होता है उन लोग को हम सब्सक्ष व बच्चों को 9 यह उनको हम झाली पैसा नहीं है और पढ़ाई में तेज है तो वो मैं कर दूँगा तो किसने सारे मेडिकल और इंजिनियरिंग स्टूडन्स है जो मेरे डाडी के पैसे पर हर साल पढ़ते हैं तो अब अब अपना पैसा मेडिशन सिखाने में खर्च करिये गा अब आप वाकई प्यार करते हैं में को खेंचन जी को माही को हमारी पूरी टीम को तो कम से अपना पैसा कोई भी जूम सेशन लगा के या कोई स्कूल में जाके और कॉलेज में जाके आप मेडिटेशन जरू सिखाएगा तो फ्रेंड्स अब मीटिंग करें या किसी को कुछ पूछना है कि मां चले गए तो इसलिए मैं बुलिया आप नहीं जाटोगे मुझे दाटा जाएगे तो भी वबी सही है मां पहुत प्यार सी बोलते हो तो बच्चे भाग जाएगे तो बच्चे बागजाएगे मुझे बहुत पिछल्स ते ले है फिल्कुल स्वे तो इट बास तो जो ब्रबी सिसके लिए हो देना मैं तो इसलिक को कोई डाउट नहीं है मां अलो डाउट के अलो तो प्लेर हो एगा थैंक यू शिवांगे जी थैंक यू लाव यू पर आपने बहुत क्लिर है बहुत अच्छी बात है थैंक यू मैम थैंक यू थैंक यू और खेम जी थैंक यू कहां है चित्रगुप्तु कोई दिखाए तो सही चित्रगुप्त का मिनिंग पूरा उल्टा कर दिया है उसका अगर नाम ही देखे ना चित्रगुप्त यानि ऐसा चित्रगुप्त है जो भैनिश्ट दिखता नहीं है जो हमारा जो भी लिखा पड़ा होता है एक आकाशिक रेकॉर्ड में जाता है तो इसलिए उसको चित्रगुप्त कहा गया है लेकिन वो पंडितों ने सम्झाया ने ठीक से उन्होंने एक आदमी को बना दिया चित्रगुप्त कि हिंदू लोग नौन विच खाना कब छोड़े कब हमारे वेद धर्म में आया कि हम वेजिटेरियन बने इसके पर बहुत अच्छी चीजे कर भी करोंगे हाँ चंदन जी हाँ मैं नमस्ते आप जो बताएं मैं ब्रामन का तो सहद आपको याद होगा जो कौन खेम चंद्र थे जो गौदान लिखे थे और रैटर थे प्रेम चंद हाँ उसका शुरू में कौन सा नाम था इंका मिसर कुछ ऐसा था जो जिसमें गौदान इसका बी मिला है तो जिस्विसे में जो ब्रामन के लिए बोले थे जो कि ब्रामन हर चीज के लिए दान देना ये देना वो देना जैसे किसी को खाने के लिए पैसा नहीं था, वो मर रहा है खाने के वज़े से, और उसे बताया जाता है, जो आप इसको गौदान कर दीजे, उसे मुक्ती मिल जाएगा। जो है, यह जो आप लो बता रहे थे तो मुझे वो कहानी याद आ रहा था, तो मैं में में से बात करूँ इस विशे में, यह बात सही है. बहुत बहुत धन्यवाद आपका यह शेरिंग करने के लिए चंदन जी, बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि मैंने गौदान बुक नहीं पड़ी है, मैंने नाम जरू सुना है, और मेरी भी जो मेड है, जतनारायन की कथा पे हजारों रुपे दान किये जाते थे, लोगों को बुला के खाना खिलाया जाता था, मैं उसको मेडिटेशन में लाई और वो मेडिटेशन कर रही है, और आजे सेदिक उनके पैसे बच रहे हैं, तब के शोशन हो रहा है पंडितों त्वारा गरीब लोगों का, क्या सूशते हैं कि वो पंडित लोग वहाँ एस्परेट करके इस कहानी को आप लोग सुनें, आप लोगों को रोना आ जाएगा, जो इसका दर्द क्या है, और ये ब्राह्मन है, जो कितने गिरे हुए हैं, जो कि लास्ट लास्ट उसकी वाइप के पास साइद एक पैसा रहता है, दो रुपे रहता है, वो भी उसे दान करवा के वो ब्राह्मन ले लेता है, उस समय ये समझ में आ जाता है, जो कि वो कितना गया गुजरा है, क्या उसके लिए कर्मा नहीं है? जैन 느anhा, उसका कर्मा होई रहा, अगर आप देखोगे ना, ये सारे हम लोग को बोलते हैं, पूजा पाट करो, ये करो, ये दान करो, वो दान करो, उनके बेटर को कि भी पूजानी होती, उनके घर में कभी पूजानी होती, उनको पूजा जा तो बोलें कि हम आ आप सब लो आपको ग्हान उगया ना चंदन जी न बनने देना दिल्खुल अगर आपने चेंज कर लिये तो आपका जीवन सफल हो गया तो चलिए फ्रेंड्स ग्यारा बदने वाले हैं, सारे डाउट्स क्लियर हो गए हैं, अब आप अराम से ट्यारी से अपनी जूमों को याद करते वे सो जाईएगा, और इसके बाद भी बहुत से से सेशन होंगे हमारे स्पिरिट वर्ल्ड के ऊपर, तो तब तक के, संजय जी का एक आफिस सावाल है, शायद है, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद, देखिए, वो अपने पैरंट्स के घर में जलगाओं, मेरो के वे हैं, जान नैट्वर्क का प्रॉब्लम है, तब भी उन्होंने कहा कि, यस, मैं लोगों को शेयर करूंगा तो यह बहुत प्यारी सोल है हमारे ग्रुप की, तो थैंक यू, संजय जी, शायद लास्ट वाला कॉश्चन कुछ देते हैं उनका, अगर पूछ रहा है तो पूछ लीजिए, अगर पूछ लीजिए, अच्छा, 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 जी, एक कम्पूटर में चालू था, एक मॉबाइल में चालू किया हूँ, यह पूछना था कि जैसे आप भी बताएं, सोल का जरनी अगर आवा जा रही है, तो यह सोल का बारे में जो बताएं, तो यह कहां से है, इंफर्मेशन यह सब कहां से मिलती है अपने को, यह सर, आप यह सर, एक मेड़ीरेशन का यह पार्ट है, जो फुर्ड अफर्मेशन का ही पार्ट है, जो थोड़ा सा इसा और हम यह साईिग को हिपनोडिक स्टेज मे लोग जाती हैं, हिपनोसिस बुलती है, तो अगर वो किया जाए, तो हम लोग कही पे भी पोशित, वैसे तो जो करवाते हैं उनका काम यही है कि सोल वड के बारे में इंफॉर्मेशन लओ और हर एक तरीके से लोग हर एक तरीके हर एक ग्रेट सोल को ले के चूज करके उनको रिग्रेस किया जाए ताकि यह सब इंफॉर्मेशन हमें दे हर चीज में क्वांटम फिजिक से लेकर हर चीज को उलट पुलट करके देखा जा रहा है कि हमारी भविश्य के काम आ सके हमारा ज्यान बढ़ा सके तो क्या स्पिरिचुलिटी में रिसर्च नहीं हो रही है बहुत ज्यादा हो रही है कि हमारा डियाने कैसे अक्टिवेट होता है मेडिटेशन से कैसे औरा चेंज होती है और मृत्यू हमेशा से इंसान के लिए सबसे बड़ा रहस से बना हुआ है आज तक तो जो भी सम्मोहन करता है जो हिप्नो थेरेपिस्ट है वो कई लोगों हज़ारों हज़ारों की तादाग में लोगों को सम्मोहन के द्वारा पिछले जनम में भी ले जाते हैं और दो जनम के बीच में भी ले जाते हैं जब उन्होंने सोल प्लैन बनाया यह बहुत एक प्यारी सी कथा है जब मैं कैथरीन के बारे में आपको बताऊंगी कि कि पहली बार कैसे मालुम चला कि लाइव बिट्वीन लाइव भी होती है उसके बाद अंबार लग गया पूरे रिसर्च होने लग गया सारे हिपनो थेर्ट जुड गया कि आत्मा कई जन लेती है तो दोनों की बीच में करती क्या है तब जान बूच के उनको सम्मोहन के द्वारा उनकी उस इस्परेट वर्ल्ड की लाइफ में ले जाया गया जहां पे रहती है अलग अलग चाहे रोबर्ट श्वार्ट बोलो ब्रैन वीज बोलो माइकल न्यूटन बोलो ऐसे बह लेते हैं तो कोई पांच और दस लोगों के ऊपर एक्सपरिमेंट करके नहीं करते हैं हजारों दस दस बीस बीस हजार की तादाद में जब बनती हैं सारी रिपोर्ट्स उनलों फाइल करके उसके बाद उनलों बुक लिखते हैं ताकि जो इस पिरिचुलिटी में आगे जहां पर पूरे टाइम काम चलते रहता है हमारे मेडिटेशन के द्वारा हमारे शरी से लेके हमारी आत्मा तक के बारे में जानने के लिए एक्सपरिमेंट हो रहे हैं तो इसी लिए हमारे को ये साइंस हमको दिया गया है ताकि हम लोगों के मन में से वो जो डर है वो करना चाहेंगे तो Amazon में भी बहुत सारी बुक है मैं आप लोगों को नाम शेयर कर दूँगी आप आप जो गीता के बारे में अभी कुछ कह रहते तो गीता को हमने ठीक से समझा ही नहीं है उसमें सिर्फ तीन वर्ड को चाहिए आप गीता को समझ जाएंगे पर वो तीन करता हूंगी धीरे धीरे रहसे कुलना चाहिए ताकि आप लोग भी डाइजस्ट कर सकें कृष्ण ने यह नहीं कहा कि मेरे पास आओ क्या कहा क्यूं कहा सब जानेंगे संजी धैर रखिए मेडिटेशन खूब करते रहिए ताकि आपकी एनरजी लेवल बड़े ताकि वो घ्यान को आप अपने आप में एब्सॉब कर सकें ठीक है फ्रेंस थैंक यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू मैम और हो सकता है कि कुछ एक लोग को नहीं विश्वास है तो क्या फरक पड़ हो तो रहेगा मिजón ग्रैविटी आपको भिष्व क्रिकों सोती है помानती यह नहीं दिख रहा था तो मानना आूपके ऊपर है हमारे पास तो वो शक्ती नहीं है जो मड़ान गुद्ध के पास थी वो तो अपने सारे शिष्रयों को जातनी स्मर्ण के द्वारा पितले जनम म ले जाते थे, हमारे पास तो नहीं है, खेमजंदी और मेरे पास तो नहीं है, हम तो अपने ही पुने जनल में नहीं गयें तो आपू काल जाएंगें तो फिलहाल जिसको नहीं मानना है उसको भी थैंकियू जूर मान रहा है उसके लिए थैंकियू ठीक है चलिये फ्रेंडस बहुत बाते हो गई हम लोग के बाते के भी खथम नहीं होती Good night, good night Thank you Good night Bye bye